बहुलक मात्र दो सेकंड में आंसर कर सकते हैं, बहुलक देखते ही आंसर आप लोग कर देंगे। देखिए एक लाइन में आप समझिए बहुलक होता क्या है। एक लाइन में कहा जाए बहुलक होता क्या है तो सबसे अधिक बार आने वाले पद को ही बहुलक कहते हैं। सबसे अधिक बार आने वाले पद को ही बहुलक कहा जाता है। तो हम आपको बता दें यह यूपी बोर्ड class eight की मैथ है। दक्षता अभ्यास पंद्रह का क्वेश्चन नंबर फोर हम ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का जो ये लिखा गया है कि निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए, तो बताइए एक तीन पाँच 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 चार छः में बहुलक क्या होगा। आप लोग खुद देखकर बता सकते हो कितना होगा बहुलक, पांच होगा। यानी कि जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होगी वही बहुलक कहलाएगा, है ना। तो देखो पांच इसमें ज्यादा बार आया हुआ है ना, देखो एक दो तीन, तीन बार पांच आया हुआ है। बाकी जो है ऐसी कोई संख्या नहीं है, ऐसा कोई पद नहीं है जो अधिक बार आया हो। तो पांच एक ऐसा पद है, एक ऐसा संख्या है जो अधिक बार आया हुआ, तीन बार आया हुआ है, तो बहुलक कह लेंगे पांच होगा, है ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर का टू वाला पार्ट, ठीक है, दो चार छः तीन चार तीन चार चार सात दो। अगर देखा जाए कि इस वाले क्वेश्चन में बहुलक कितना होगा तो आप लोग बताओ कितना, चार। क्यों चार होगा? क्योंकि चार की बारंबारता सबसे अधिक है। देखिए चार यहाँ पे है, एक चार दो तीन चार, नहीं चार कितनी बार आया है, फोर कितनी बार आया है, फोर टाइम्स आया है, इसलिए हम लोग कह सकते हैं बहुलक कितना है, फोर है। अब फोर का थर्ड वाला पार्ट देखिएगा, five seven nine eight seven nine seven seven three five two, बहुलक क्या है, आप लोग बताओगे बहुलक कितना होगा, सेवन होगा, है ना। किसकी बारंबारता सबसे अधिक है तो आप लोग बताओगे सेवन, है ना। यदि आपको अच्छा लगता है, समझ में आता है, तो आप लोग जो है लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुलक सेवन क्यों आया? क्योंकि सेवन की बारंबारता सबसे अधिक बार आई है। देखिए एक सेवन यहाँ पर है, एक दो तीन चार, यानी सेवन कितनी बार आया है, फोर टाइम्स आया हुआ है, इसलिए हम बहुलक कह सकते हैं कितना है, सेवन है। यानी कि जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होती है वही बहुलक कहलाता है, ठीक। यदि आपको माध्य, माध्यिका, बहुलक और अच्छे से विस्तार समझना है तो इन स्क्रीन पर जो वीडियो लग रहा है इस पर क्लिक करके आप लोग अच्छे से समझ सकते हैं।